नमस्कार सभी को, thank you MPL. ये सबसे पहले मैं आप लोगों को इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। ये हमारा जो यहाँ हम लोग जो बैठे हुए हैं सारे लोग Kara वेलफेयर सोसाइटी के मेंबर्स हैं और मेरे जो सामने फ्रंट में है ये former general secretary Kara welfare society के हैं और कारा वेलफेयर सोसाइटी के प्रेजेंट प्रेसिडेंट मिस्टर टीटी हाई और मैं Kara Jummar Kena, vice president Kara welfare society, और मेरा ये लेफ्ट हैंड साइड में जो बैठे हुए हैं ये former legal adviser of Kara welfare society and present convener. तो और साथ ही साथ बाकी जितने भी मेरे पीछे बैठे हुए हैं सब कारा वेलफेयर सोसाइटी के हैं। तो एक क्लेरिफिकेशन देने के लिए ये जो है आज का जो बैठक बैठाया गया है। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, कारा वेलफेयर सोसाइटी हमारा जो है 10 सब क्लान का सोसाइटी है और ये 10 सब क्लान जो है केना, रालेन, न्योकिर, न्योई, हाई, हाजी, हाले, मुदा, माजी पोदे। तो इन 10 सब क्लान को मिला करके हमारा एक क्लान है कारा वेलफेयर सोसाइटी। और ये क्लैरिफिकेशन जो है, this is clarification regarding Jomde Kena Memorial Gate at Gensi, welcome gate at Gensi. तो ये गेंसी में लेट Jomde केना के मेमोरी में एक गेट बनाया है, एक welcome gate बनाया है जो कि 28 लिकाबाली असेंबली कंस्टिट्यूएंसी में पड़ता है। और ये गेट जो है इसको बनाया गया था, आ, इसका उद्घाटन हुआ था 11 नवंबर 2021 को। और ये जो गेट बनाया है और ये in memory of late Jomde Kena. जैसे कि आप जानते हैं Jomde केना हमारे कारा समाज का एक पायोनर मेंबर है और एक टॉर्च बेयरर है, क्योंकि वो बिल्कुल एक हम्बल फैमिली से आकर के स्टूडेंट लीडर बने, उसके बाद में पंचायत लीडर बने, फिर पॉलिटिक्स में आया और मिनिस्टर बन करके वो गुजर गए हैं। तो उनके यादगार में हम लोगों ने हमारा जो twenty eight Likabali ST assembly constituency के श्रीमान Kardo Nyigyor जी जो ऑनरेबल एमएलए है, उनसे रिक्वेस्ट किया था कि हम लोग एक लेट Jomde केना गेट बनाना चाहता है। उन्होंने हमें कंसेंट दिया, जिसके लिए हम Kardo Nyigyor साहब को thanks देते हैं, धन्यवाद देते हैं कि हमारा सोसाइटी जो है उनके प्रति बहुत आभार रहेंगे। और उसके बाद में यहाँ अभी एक कंट्रोवर्सी आया है, स्पेशली Present MLA 28 Likabali ST assembly constituency के ऊपर में कुछ एलिगेशन आया है। ये एलिगेशन इस तरह से आया है कि late Jomde Kena memorial gate Gensi में जो बनाया है, वहाँ में दो स्टैचू बनाया हुआ है। तो उस स्टैचू के बारे में मैं क्लेरिफाई करना चाहूँगा। ये जो स्टैचू बनाया या ये जो गेट बनाया, इसका एग्जीक्यूशन जो है प्रॉपरली Kara Welfare Society के अंदर में हुआ था। ना इसमें निग्योर साहब का कोई इन्वॉल्वमेंट है, ना उन्होंने कोई एग्जीक्यूशन किया है। ये एग्जीक्यूशन कम्प्लीटली हमारा सोसाइटी ने एग्जीक्यूट किया था और उस एग्जीक्यूशन में हमने दो स्टैचू बनाया। एक स्टैचू है लेट Jomde Kena का और दूसरा स्टैचू जो है हमने एक इमेजिनरी स्टैचू बनाया। Imaginary statue in a sense, वो जो है हम लोगों ने सोचा कि एक साइड में जब हमारा एक हमारा जाना माना हुआ, हमारा समाज का एक जाना हुआ माना हुआ आदमी का एक स्टैचू बनाया है, तो दूसरा तरफ में हमको और एक स्टैचू बनाना चाहिए जो वेलकम करे late Jomde Kena welcome gate के वहाँ में कोई वेलकम करे, हाथ जोड़ करके कोई स्वागत करे। तो इस तरह से हमने इमेजिन किया। तो इमेजिन करने के बाद में हम लोगों को लगा कि हम लोगों को अबो दकर अबो दकर केना का जो कि रिको से बिलोंग्स करता है और उनका एक स्टैचू बनाना चाहिए। और अबो दकर केना कौन था? अबो दकर केना, he was the priest और वो एक बहुत बड़ा पुजारी था। और 1987 में फर्स्ट बाररिजो में हमारा कारा फाउंडेशन स्टोन लेड किया गया था। तो उसमें वो पुजारी पूजा कर करके वहाँ में हमारा जो गालो के रीति रिवाज से वहाँ में पत्थर जो है लेने डाला था। तो उस हिसाब से तो क्योंकि उसके बाद में वो 89 में मर गया। मरने के बाद में उनका कोई फ़ोटो नहीं था, कुछ ये नहीं था, क्योंकि उस ज़माने में इतना सोशल मीडिया या कैमरा वगैरह का उतना सुविधा नहीं था। तो हमने एक इमेजिनेशन करके एक इमेजिनरी उनका स्टैचू डाला है। तो यहाँ अभी देखने में आया है कि सोशल मीडिया में एक बहुत सारा इश्यूज आ रहा है कि ये एमएलए Kardo Nyigyor ने जीते जी अपना स्टैचू बनाया या इस तरह का कुछ इश्यूज आ रहा है। तो मेरा अपील है, जो भी प्रेशर ग्रुप है, आप लोग पॉलिटिक्स खेलिए, हेल्दी पॉलिटिक्स कीजिए, लेकिन हमारा जो गेट जो है, late Jomde Kena गेट के साथ में जो स्टैचू है, उस दूसरा स्टैचू को रिमूव करने का कुछ लोगों ने डिमांड किया है। ये हमारे हिसाब से गलत है, क्योंकि ये स्टैचू निग्योर साहब ने नहीं बनाया था। ये स्टैचू बनाया, दोनों स्टैचू बनाया, करा वेलफेयर सोसाइटी ने बनाया, वो गेट बनाया करा वेलफेयर सोसाइटी ने बनाया, और करा वेलफेयर सोसाइटी का उस गेट से, उस स्टैचू से पूरा जो स्ट्रक्चर है उससे एक सेंटिमेंट जुड़ा हुआ है। प्लीज़ मैं अपील करना चाहूँगा, आप पॉलिटिक्स खेलिए, हेल्दी पॉलिटिक्स खेलिए, लेकिन सेंटिमेंट को, किसी का सेंटिमेंट को, किसी क्लान का सेंटिमेंट को टच मत कीजिए, क्योंकि हम भी मोर और लेस लिकाबाली कंस्टिट्यूंसी के जितने भी आदमी हैं वो हम एक ही कम्युनिटी से है और अलग अलग सब क्लान रहते हैं और कहीं ना कहीं हम लोग जो है सोशली जुड़ा हुआ है। कहीं ना कहीं हम कोई धून मकबो है, कोई कीकत है, कोई मृदु याव है, इस तरह से हमारा एक सोशल रिलेशन है। तो वो सोशल रिलेशन को प्लीज़ ख़राब मत कीजिए। आपके पास में अगर दूसरा कोई इशू है उसमें बात कीजिए, लेकिन ये जो है सेंटिमेंट करा वेलफेयर सोसाइटी से जुड़ा हुआ है, इसीलिए मैं क्लेरिफाई करना चाहता हूँ कि ये एलिगेशन जो है बिल्कुल गलत है, बेसलेस है, और आपको कोई भी, किसी को भी आ, अगर इस बारे में, उस स्टैचू के बारे में डिस्कस करना है या उस स्टैचू के बारे में कुछ भी उसको हटाना है या कुछ करना है तो उसके बारे में डिस्कस करना है तो आप करा वेलफेयर सोसाइटी के साथ में डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि उसमें करा वेलफेयर सोसाइटी का सेंटीमेंट जुड़ा हुआ है। दूसरे बात मैं और बताना चाहूँगा, डिटेल रिगार्डिंग गेट कंस्ट्रक्शन। जब ये गेट कंस्ट्रक्शन हुआ था और फंड एलोकेशन जो हुआ था वो कैसा हुआ था, क्यों हुआ था, क्योंकि उस वक्त मैं वाइस प्रेसिडेंट करा वेलफेयर सोसाइटी नहीं था, तो उस समय में हमारा जो फॉर्मर प्रेसिडेंट, फॉर्मर मेंबर्स जो एग्जीक्यूटिव मेंबर्स है वो अच्छा से विस्तार से बता सकेंगे। लेकिन उस वक्त उस गेट को सुपरवाइज किया था, कंप्लीट सुपरवाइज जो है हमारा उस समय का फॉर्मर लीगल एडवाइज़र और प्रेजेंट कन्वेनर श्री न्याबिन हाजी। तो करा न्याबिन हाजी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसके बारे में थोड़ा हाईलाइट कर दे कि फंड एलोकेशन कहाँ से हुआ था और किस तरह से ये एग्जीक्यूशन हुआ था। और ये दूसरा स्टैचू जो हमने अबो देकर के बारे में, आप आतो देकर बोल सकते हैं, देकर के ना जो रिको से बिलोंग करता था, उनका स्टैचू है या नहीं है, उसको आप क्लियरिफाई कर दीजिए।
नमस्कार, मेरा नाम याबिन हाजी है और जैसे कि हमारा वाइस प्रेसिडेंट साहब करा वेलफेयर सोसाइटी ने सोसाइटी का बोल दिया, और जिस this matter is regarding the Jomde Kena welcome gate at Gensi that was inaugurated and installed in the 11th November 2021, that happens to be जस्ट नेक्स्ट डे मतलब 12 नवंबर 2021 जो है करा डे है। तो उसका साइमल्टेनियसली हम लोग मिला के वो समय में इनोग्रेट करने के लिए हम लोग टाइम को रखा था। और वो गेट का जितना कंस्ट्रक्शन है सोसाइटी हमको हैंड ओवर दिया था। मेरा अंडर सुपरविजन में अंडर में मेरा फार्म का अंदर में हम वो गेट को by the guidance of my society members और प्रेसिडेंट सेक्रेटरी जितना है उन लोगों का एडवाइस का थ्रू से मैंने डिजाइन डिजाइन भी वो सोच के मैंने बनाया। So soul the ball is on my table और हम वही है कि पहले से हम सोचा था दिसंबर में भी इशू आया है। और जहाँ तक आदमी सोशल मीडिया में हम लोग का भी सोसाइटी प्रोग्राम में भी घूम रहा था रिगार्डिंग this gate तो हम भी सोचा कि होगा क्लेरिफिकेशन देगा समय में। तो बाद में देख रहे हैं कि फ्रिक्वेंटली ये मैटर अभी आ रहा है ना तो बाय वर्चू हम लोग सोसाइटी लोग को आना पड़ा है actually then this is our moral oblig also कि हम लोग उसको सब ये करना है क्लेरिफिकेशन करना है। So number one there is a true allegation regarding that gate number one जो मुराल स्टैचू नहीं है एक्चुअली इसको है मुराल। तो हाफ आप देख रहे हैं ना मुराल। राइट वाला तो ले Jomde Kena का है, हमारा लिकाबाली से भी हमारा अरुणाचल का भी बहुत बड़ा नेता रहा है तो उनका है और उनका सम्मान में और एरिया का प्यार हिसाब से गेंसी लिकाबाली एरिया जितना है कॉन्स्टिट्यूशन वो मिला के एक उनका नाम है welcome gate लगाना है बोल के हम लोग सोसाइटी तरफ से हम लोग ही प्रपोजल दिया था। Then वो जो प्रपोजल है और जैसे कि बोल रहे हैं कि वो स्टैचू जो है Jomde Kena का इस राइट में है और इधर से अगर करा करेगा तो लेफ्ट वाला एमएलए साहब का है। देखिए अच्छा से आप एमएलए फोटो को अच्छा से अगर आप नोटिस करेगा मुराल को, वहाँ पे हमारा गालो बुलुप लगा हुआ है। ऐसे हम लोग गेंसी होगा तो हम लोग का गालो एरिया होगा तो गालो बुलुप लगाया हुआ है और आदमी जो हैंड फोल्डेड है, हैंड फोल्डेड है मतलब जैसे हमारा वाइस प्रेसिडेंट तो पहले बोला था कि अतो देकर जो है हमारा बारह जो जो हेड क्वार्टर है करा का, वहाँ का फ़र्स्ट पिलर का पुजारी वो किया है, चीफ गेस्ट भी वो था, बहुत रिनाउंड प्रीस्ट भी था वो। तो उनको हम लोग दिमाग में रखते हुए अगर वो आज का दिन में होगा तो क्या होगा, ये तो लगाएगा ही ऑब्वियसली, बुलूब लगाएगा, हाथ को हम लोग पोलिंग थोड़ा मॉडर्न टच दिया है ना, तो इसका बाद ये कपड़ा भी देखिए वेस्ट ऐसा लगा दिया, तो मतलब फोल्डेड एंगल में हम लोग दिया है ना। तो हम भी वही बोल रहे हैं कि ये एमएलए साहब का बिल्कुल नहीं है। और देखिए स्केच कहीं ना कहीं किसी ना किसी को मिल जाता है, मतलब कभी ना कभी किसी ना किसी को मिल ही जाता है स्केच ना, अचानक से वो ज़्यादा एमएलए को ज़्यादा मिल रहा है तो ऑब्वियसली। और एज ए हम वो सुपरवाइजर हिसाब हिसाब में हम क्लियरफाई कर रहे हैं कि वो बिल्कुल एमएलए हमारा एमएलए साहब का नहीं है, ट्वेंटी एट लिकाबाली एमएलए ये Kardo Nyigyor साहब का नहीं है, वो हम लोग आतो देकर को माइंड में रख के डीपी करके स्केच करके मुराल बनाया वाला है। ये इशू को ये number one. Number two source of funding, तो एक्चुअली उसमें एक स्लाइट मिस्टेक हो गया था पहले जब इनॉग्रेशन कर रहा था तो उसमें अंदर में लिखा था एमएलए लेट फंड ना, क्योंकि सोर्स ऑफ फंडिंग वो समय में क्लियर नहीं है। और उन लोग बोल रहा है कि कोई अभी कुछ सुन रहा है कि कुछ ग्रुप लोग वो एलिगेशन डाल रहे हैं एमएलए लेट फंड। जब हम लोग कंस्ट्रक्शन किया था उसमें सोर्स ऑफ फंडिंग क्लियर नहीं था और हम लोग सिर्फ एमएलए को बोला है, हम लोग अब ये Jomde Kena नाम में हम लोग का करा का वो बड़ा लीडर था, अब लिकाबाली का बड़ा लीडर है, गेंसी का बड़ा, अरुणाचल का बड़ा लीडर है, उसका नाम है एक मेमोरियल welcome gate बनाएगा, तो वो बोला एमएलए बोला होगा साथ देगा, तो क्या सोर्स ऑफ फंडिंग होगा वो क्लियर नहीं था। तो हम लोग हम जस्ट ऐसे सोच लिया कि सोर्स ऑफ क्लियर नहीं तो होगा शायद लेट फंड से होगा क्या, मगर एक्चुअल में वो कंस्ट्रक्शन हम लोग करके इनॉग्रेशन करने का बाद में तो वो भी फंड जो एमएलए साहब खुद लेके नहीं आए, हम लोग बहुत पीछे किया है। एमएलए साहब सिर्फ हम लोग को परस्यू कर दिया किसको किसको बोलना है, वो भी साथ में हम भी सेक्रेटरीट में बहुत भागा है, उसका अभी कॉपी भी है, आप देख सकते हैं, ये डेटेड सेकेंड मार्च 2022 और गेट इनॉग्रेशन हो गया 21, ये एक क्लियर वाला बात है, 21 का ये हो गया, मगर आपका फंड आया है 22 मार्च, सेकेंड मार्च ट्वेंटी, 2022 को, और ऑर्डर भी इधर में पूरा दे, दे के रखा हुआ है, D C W bracket A P, हाँ ये सब नंबर है, तो उसको भी हम क्लियर कर दिया। तो लेट फंड का जो इशू था बोल के हम अभी भी आप लोग जाके देख सकते हैं गेट को, पहले जो एमएलए लेट फंड था उसको हम इरेज करके करेक्टेड कर दिया, उसको अनटाइड बना दिया हम अभी, वो अनटाइड फंड से मीन्स अनटाइड से, और गवर्नमेंट ऑफिशियल ऑर्डर भी यहाँ पे सोर्स ऑफ फंडिंग के लिए आप लोग इसलिए आ, पहले आई अपोलोजाइज, चलो हमसे थोड़ा गलती हो गया, सोसाइटी से हमने बोलेगा क्योंकि मेरा सुपरविजन था, हमसे थोड़ा गलती हो गया, एमएलए लेट फंड डाल दिया, आई बेग अपोलॉजी, और उसको हम करेक्शन कर दिया, और सोर्स ऑफ फंडिंग को भी आप लोग रहने दे दीजिए। और वो जो स्टैचू है वो हमारा लेट Jomde Kena सारा उधर है, और उस तरह में हम लोग आतो देकर एक हम लोग जो सोच के लगाया है, और हम लोग भी, हम लोग का दिल का सेंटिमेंट भी वही है कि ऐसे तो देखने में कंक्रीट मतलब जो टेंजिबल वाला चीज़ हम लोग अभी तक कुछ नहीं किया वहाँ पे, तो एक ही है गेंसी में एक ही गेट बनाया लेट Jomde Kena का नाम में, तो बार बार जो लेते हैं हम लोग के लिए सोसाइटी के लिए वो तो गॉड फादर जैसे हैं, उसका नाम का गेट को बार बार लेके सोशल मीडिया में आना हम लोग को भी थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है। तो काइंडली आप लोग ये चीज़ को रिफ्रेन करने के ये चीज़ को बार बार आप लोग उछाल के हम लोग का करा सोसाइटी का सेंटिमेंट को आप लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आप हम लोग को हर्ट कर रहे हैं। और जैसे बीपी सर ने कहा है कि आप गेम के लिए हेल्दी कीजिए, अभी तो ऑलमोस्ट थ्री इयर्स हो गया, पहले इशू नहीं निकला, सडनली आउट ऑफ इलेक्शन आ गया तो इशू उठ गया, ये भी अच्छा चीज़ नहीं है। तो आप भी समझ सकते हैं, हम लोग भी समझ सकते हैं। और ऑब्वियसली कई जगह में कुछ डेवलपमेंट आ रहा है, कुछ अच्छा चीज़ कंस्ट्रक्ट गवर्नमेंट कर दिया है तो उसको welcome करने सीखना है, पॉजिटिव वे में जाना है कि ना कि नेगेटिव वे में नहीं जाने से अच्छा है। वो भी एक गेंसी एरिया को एक ब्यूटीफाई कर रहा है, तो वो ब्यूटिफिकेशन को आप लोग ऐसे मुद्दा बना रहा है कि अभी उसमें पूरा काला पोस्ट आप लोग डाल रहा है जैसा, ऐसा नहीं करने से अच्छा है। पॉलिटिक्स तो एक जगह में है, ये तो एक फेस्टिवल है, आएगा जाएगा, मगर जो चीज़ ऑलरेडी टेंजिबल उधर इरेक्ट होके बैठा हुआ है उसको काइंडली रेस्पेक्ट कीजिएगा। और सभी किसी सोसाइटी से तो हम लोग का कोई एनिमिटी नहीं है, किसी के बारे में अभी तक हम लोग कोई एक नेगेटिविटी, एक नेगेटिव वर्ड भी नहीं बोला है। वैसे ही आप लोग भी हम लोग का करा सोसाइटी का जो ऑलमोस्ट लाइक करा पिलर जैसे हम लोग इरेक्ट किया हुआ है, आप लोग भी उसको रेस्पेक्ट कीजिएगा। वो चीज़ को बार बार लेके सोशल मीडिया में जाके नहीं उछालने से अच्छा है, ताकि हमारा लेट मंत्री का भी थोड़ा आत्मा को भी शांति से अच्छा से आप लोग रहने दीजिए। इलेक्शन जब भी आएगा ये सब नहीं उछाल देने से अच्छा होगा। और मेरा तरफ से इतना ही है। One second, only two points there to clarify. जो मुराल जो है लेफ्ट साइड में वो honourable M L A twenty eight S T constitution Likabali Shri Kardo Nyigyor sir का नहीं है, और वो हम लोग का एक इमेजिनरी आतो देकर का तरफ से हम लोग बनाया है। और number two, the source of funding is not M L A led fund, to be very clear it's from untied fund. और वही हम बताए कि सोर्स ऑफ फंडिंग थोड़ा क्लियर नहीं था, इसलिए हम लोग तो उसमें थोड़ा मेरा तरफ से गलती हो गया। और हम होप करते हैं कि ये क्लेरिफिकेशन से आप लोग और फर्दर नहीं जाएगा, और कुछ भी फर्दर है तो प्लीज़ सोशल मीडिया में मत आइएगा, सीधा हम लोग के डब्ल्यू एस करा वेलफेयर सोसाइटी का हम लोग को टच कीजिएगा। हम लोग आप लोग वीडियो में देख रहा होगा जो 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 ये क्या अभी अभी जो जो कंप्लेन कर रहा है, जो एक्टिविस्ट लोग कंप्लेन कर रहा है या जो कुछ है, वो लोग किसी ना किसी को पहचानेगा, डायरेक्टली उसको कांटेक्ट कीजिए। अगर बात करना है तो हमको भी डायरेक्टली कांटेक्ट कीजिएगा। हाँ, और एनी टाइम राउंड टेबल बैठने के लिए भी हम रेडी है क्लियरिफाई करने के लिए। That's all from my side.